हेलो फ्रेंड्स, मैं Sharmila Malik, welcome to my channel Delhi Nature Lover. तो कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, दिवाली ख़त्म होगी और दिवाली के बाद जो चीज़ें हैं वो तो हमने रख दी, लेकिन हमने बहुत सारे फूलों से अपने घर को सजाया था। शायद आप सबने भी सजाया होगा, आप सबने भी ज़रूर सजाया होगा। तो उन फूलों से हम कमाल की अपनी ये धुनी बना सकते हैं, जो कि बड़ी से बड़ी ब्रांड के आपको बहुत महंगे मिलते हैं और आप घर में उससे भी ज़्यादा अच्छे बना सकते हो। ये मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ। ये देखिए हमन केक जो कि मैंने बनाए हैं, और मैं हमेशा जितने भी पूजा में फूल चढ़ते हैं उन सबको इकट्ठा करके इसी तरीके से अपने ये हमन कंडे बना लेती हूँ। और यकीन मानिए इसकी जो खुशबू है ना, उससे पूरा घर महक उठा है। मैं हमेशा हफ्ते में एक बार दिन कर लेती हूँ और त्यौहार वाले दिन अपने इन हवन कंडों को ही यूज़ करती हूँ। तो आप भी अगर इन्हें बनाना चाहते हो तो मेरे साथ देखिए इसका पूरा प्रोसेस।
फ्रेंड्स, ये थे फूल जिनसे हमने अपने पूरे घर को सजाया था और रियल फूलों की खुशबू सजाते वक्त भी बहुत ही अच्छी होती है और बाद में भी ये वेस्ट नहीं जाते। तो मैंने इन सबसे पहले अपनी दिवाली का घर सजाया, मंदिर सजाया और अब मैं इनसे बनाऊंगी अपने ये कंडे। अब हम अपने इन हवन कंडों को बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने फूल सुखा लिए धूप में बहुत अच्छे तरीके से, और उस जब आप इन्हें बना रहे हो तो कढ़ाई में इन्हें थोड़ा सेक ले। सेकने से ये जो है, जब आप इन्हें मिक्सी में पीसोगे तो ये बहुत ही महीन इनका पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। यहाँ पे ये मैंने बचे हुए जौ ले लिए, यहाँ पे इलायची है, लौंग है, तेज़ पत्ता और मखाने। इस सामग्री को डाल के हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। आप चाहें तो इसमें कुछ चावल भी डाल सकते हो, अनाज बहुत ही अच्छा होता है। यहाँ पे ये बची हुई हमन सामग्री मैंने इसमें डाल दी क्योंकि इसमें सब कुछ होता है। और यहाँ पे गाय के गोबर के ये कंडे डाल दिए क्योंकि गाय का गोबर पूजा के लिए सनातन धर्म में बहुत ही शुभ माना जाता है। अब आप इन सबको एक एक करके अपनी मिक्सी में एक महीन पाउडर बना लेंगे। सारी चीज़ों का पाउडर बनाते जाएंगे और आप एक जगह इन सबको इकट्ठा करते जाएंगे। बहुत ही आसानी से ये एक पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। और खुशबू की तो मैं बता नहीं सकती, आप यकीन नहीं कर सकते। आप पहले इस चीज़ को बनाइए, फिर बाद में आके वीडियो पे कमेंट कीजिए कि आपको लगेगा कि मैं वीडियो बनाने के लिए कर रही हूँ। नहीं भाई, इसकी खुशबू इतनी है कि पूरा घर महक उठा खुशबू से। और मैंने एक बहुत बड़ी ब्रांड के मंगवाए थे, सच मानो तो मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, बट उनके भी हवन कंडे हमारे कंडों के जैसे नहीं थे, क्योंकि यहाँ इसमें आप अपनी जो सामग्री है वो अपनी इच्छा के अनुसार कम और ज़्यादा डाल सकते हो। अब सारा कुछ पीसने के बाद हम इसमें मिलाएंगे कपूर। ये सरस्वती का जो कपूर आता है वो है, मैंने ये 50 ग्राम कपूर ले लिया। आप डली वाला कपूर भी ले सकते हो। और इस कपूर को भी अब हम महीन मिक्सी में पीस लेंगे।
पीस के कपूर की खुशबू तो वाह भाई वाह, मैं बता नहीं सकती <laughs> कितनी अच्छी आ रही है। और अब हम इन सारी चीज़ों को अपनी इस कढ़ाई में हमने इकट्ठा कर लिया। अब मैं यहाँ मिलाऊंगी इसमें गंगा जल, क्योंकि गंगा जल के बिना तो हमारी पूजा होती ही नहीं है। तो गंगा माता का जो जल है वो भी मैं इसमें मिला दूंगी। और अब हम इसमें मिलाएंगे शुद्ध देसी घी। गाय का हो तो बहुत अच्छा है। यहाँ मैंने अपने घर का बना हुआ देसी घी डाला है। मैं यहाँ 50 से 100 ग्राम के आसपास इसमें घी डालूंगी, क्योंकि घी डालने से जो आपके कंडे हैं ना वो बहुत ही अच्छे जलते हैं और धुआं भी उनसे कम होता है और जो उसकी खुशबू है बहुत ही अच्छा। अब यहाँ पे आप पानी डालते जाइए और बिल्कुल इसको एक आटे की तरह एक डो बना के तैयार कर लेना है। आपको खुद ही पता चल जाएगा जब ये बंधने के लायक हो जाएंगे। जैसे कि हम लड्डू वगैरह बांधते हैं या पूड़ियों का आटा बनाते हैं, उसी तरह का डो बनाना है। आप अपने हाथ में ऐसे बना के देख सकते हो, बहुत ही आसानी से ये आपके दिए की तरह बन जाएंगे। अगर आपको शेप देने में मुश्किल आ रही हो तो आप कोई दिवाली का दिया लीजिए, उसमें भी आप अपनी ये शेप दे सकते हैं। हालांकि बहुत ही आसान है इन्हें शेप देना, बहुत ही आसानी से आपके ये जो दिए हैं बन के तैयार हो जाएंगे। यहाँ मैं अपने सारे दिए बना के तैयार कर लूँगी और फिर हम इन्हें धूप में सुखाएंगे, क्योंकि अगर टाइट धूप होती है तो ये एक ही दिन में सूख जाते हैं। अब जैसे कि धूप फीकी है तो ये 3-4 दिन में सूखेंगे। अपना शाम के टाइम अंदर रख दीजिए। वैसे तो अगर आपके पास टाइम हो तो ये अंदर भी सूख जाते हैं रखे रखे, ऐसी कोई प्रॉब्लम इनके सूखने में नहीं होती। यहाँ हमने अपने सारे दिए बना के तैयार कर लिए। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। अब मैं इनको रख दूंगी धूप में, और जहाँ मैंने गार्डन में भी रखे हैं ना भाई, वहाँ भी बहुत खुशबू है। 3-4 दिन तक घर वाले बोलते ही रहे कि खुशबू किस चीज़ की आ रही, तो उनके लिए भी ये सरप्राइज था।
धूप में सुखाने के बाद आप इन्हें इस तरीके से किसी जार में भर के रख सकते हो।
वो भी
और जब आपको अपने घर में धुनी देनी हो तो आप इनसे अपने घर में धुनी दे सकते हो। इस तरीके से आप डब्बे में इन्हें स्टोर करके रख सकते हो। और अब ये मेरे कम से कम ये 30-40 मेरे बन गए हैं और काफ़ी टाइम तक काफ़ी है। फिर से मैं ऐसे ही फूल इकट्ठे कर लूँगी और जब मेरे फूल इकट्ठे हो जाएंगे तो फिर से मैं उनको इसी तरीके से अपने ये हवन कंडे घर में ही बना लेती हूँ। तो इससे बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट आता है, बहुत ही पॉजिटिविटी मिलती है। और आप देख सकते हो कि एक कंडे के अंदर ही कितना धुआं निकल रहा है। कुछ नहीं करना, बस आपको सप्ताह में एक बार धुनी दोगे तो इनसे मच्छर वगैरह भी कम होते हैं और घर में पॉजिटिविटी मिलती है। तो कैसा लगा आज का मेरा वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा प्रोत्साहन बढ़ाएं ताकि मैं और बहुत सारे वीडियो बना सकूं। इसी के साथ आज मैं आपसे विदा लेती हूँ। जल्दी से फिर मिलेंगे। बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।